आज अपन कप्षा बार्वी का अर्थसास पढ़ेंगे कला और वानिच मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कला और वानिच के लिए अर्थसास अब एक ही है प्त्चों ये जो PDF है समस्टि एक परिछ है और इसकी आपको समस्टि अर्षास और वष्टि अर्षास एक दूसरी के पूरत है इसको आप खाउश्टर बनागे इसका आंसर लिखोगे और इसको लन करोगे और समस्ट्री अर्षास के अध्यन के छेत्र कौन-कौन से हैं, इनके पॉइंट वाइज आप आंसर लिखोगे और याद करोगे, आपको पूरा पेडियर देखे, question-answer copy में लिखना है, कि कि आपको होंबग दिया जाता है, कहा जाता है, तो आपका ये ग्रहकार में यही कि समस्ट्री अर्षास के अध्यन के छेत्र कौन-कौन से हैं, वर्णन कीजिए, और दूसरा सबसे important question है, कि समस्ट्री अर्षास, देस्ट्री अर्षास एक दूसरे के पूरक हैं, या परस्पर हैं, इसका answer है बेटा, आप इसको अच्छे से point बाज याद करोगे, क्योंकि ह हमेशा परिच्छा में ये प्रष्ण है, उच्छा जाता है, तो आजपन, आजपन समस्ट्री अर्षास के एक परिचे, इसके छेत्र पढ़ेंगे, तो समस्ट्री अर्षास का छेत्र बहुत विश्रित है, इसके अंतरगर संपून अर्थ व्यवस्ता बड़े सम्हूं है, आद्यान किया जाता है, इसमें एक इकाई, व्यष्टि की इकाई, इनका अध्या नहीं, सम्हूं के अधार पर हिक िकड़ना करते हैं, या इनका अध्यान करते हैं, आधुनिक आर्थिक विस्टेशन में अनेक सिद्धान के समस्ट्री असास के, जैसे राष्टिया, बैप पार चक्र सिद्धान सामान मूलिस्तर मौत्रिक एवं मौत्रिक पैंकिंग समस्या में भी इसका अध्यन किया जाता है और अंतरास्टी व्यपा विदेशी विनीमे मतलब रोजगार की सिद्धान आदी में समस्टी अर्सास की छेत्र का क्या किया जाता है अध्यन किया जाता ह निम्ली कित्रह पहला है बेटा आयत था रोजगार का इस्तर का निर्धारत सबसे पहले पतावे पर आधारते कीमत आयत था रोजगार का इस्तर समस्ति अर्शास की प्रमुक विशय सामक्री है आयत रोजगार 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 प्रभावपूर मांग पर निर्भर करता है प्रभावपूर मांग द्वारा मांग में परिवर्तन अर्थववस्ता में तेजी से मंदी की दसा उत्पन होकर आइस्तर तब वो जन्म देती है फिर है दूसरा सामान ने कीमत इस्तर और मुद्राय स्थिति का विश्टेशन मुद्राय स्थिति का उत्पन का कारण क्या है पहला कीमत बर्तमान विश्ट्र को सबसे कस्ट दायक है इसकी तब जो कीवत पर क्या होता है सामान में कीमत इस्तर और स्थिति तब कीमत बढ़ने पर मुद्रा की कमी को स्थिति के ठीके आर्थि विवस्ता तलह की आर्थि विवस्ता तलह की आर्थि विवस्ता में से पीडित है आर्थि विश्लेशन के द्वारा स्थिति कीवत ब्लत्ती और अध्यन समस्ट्री अर्थसास का महत्पूर है तो जो वह है आर्थि विश्लेशन है जो वो क्या है समस्ट्री अर्थ आर्थिक विकास के लिए सिद्दान समस्टी अर्थसास का एक महत्पूर साखा है तुद्धि महायुद्धि के बाद विश्व में अनेक देश्व को गुलामी से सुकूता प्राप्त हुई और आर्थिक विकास की समस्या को आर्थिक नियोजन की सहता से हल करने का प्रेथ किया दिया लब आर्थिक नियोजन का दायत्म राज्य सरकार ने स्विकाल किया इस पस्थे की आर्थिक विकास का कार अताब ये अविन्द अंग है क्या विकास विवरन पर समस्टी सुद्दान वित्रण विवरन की अनेक समस्थ्यां जैसे खुल रास्ठी आई उटपाधन विविन्द साधनों का परिश्रम आय का विवरन किस प्रकार किया जाए गा ये सब क्या करता है कौन करता है समस्थ्री अर्शास में किया जाता है ये समस्ट्री अर्थसास की सिद्दानत का मुख विशह है, वित्रण, विवरण का समस्ट्र, राजस्व का सिद्दान, राजस्व मतलब जो राज में जो तब करने खटे होते हैं उसे क्याते हैं राजस्व, राजस्व में अने प्रधान, जैसे अंतरास्टी व्यापार की सि समस्टी अर्थसास के क्या है यह विशय है वेस्टी और समस्टी अर्थसास के पारसपर तिरभर या समस्टी अर्थसास वेस्टी अर्थसास एक दूसरे के पूरर हैं व्यक्ति एवं समस्त आर्थिक विस्लेशन की दो साखा हैं हाला कि व्यस्टी एवं समस्ती आर्थिक विस्लेशन की चेत में प्रथक हैं किन्तु आर्थिक समस्याइं होती है विस्लेशन की द्वारा व्यस्टी एवं समस्ती दोनों की आविशक्ता होती है इन दोनों प्रणाली में कोई भी एक प्रणाली आपको प्रून नहीं है प्रतेक प्रणाली में एक प्रणाली की सीमा पता तोस्ट दूसरी प्रणाली को दूर करनी के लिए लिये जाते हैं और इसकी निम्लेकित बिंदों पर आधार पर अपन स्पस्ट कर सकते हैं तो समस्टी वेस्ट्री विस्टेशन प्रयापक आर्थिक विस्टेशन की आवशक्ता होती है। आर्थिक विस्टेशन की समस्या आर्थिक विस्टेशन की आवशक्ता होती है। वो समस्टी आर्थिक विस्टेशन में वेस्टी आर्थिक विस्टेशन की है। सभस्ट्री अर्थ ववस्था के साथ जु सम्मंध है दिमनीमि ख्यित तक कर को ओसके आधार्पार बन क्या शहक रपा है, इस भस्ट करेंगे तो पहला संपूर अर्थ ववस्ता का अद्धन करने के लिए, नीतियों का निर्मान करने के लिए, वैत्तिक इकाईयों का विश्लेशन करने के लिए करना पड़ता है, लेक्तिक इकाईयों के बारे में सही-सही जानकारी प्राप्त करना आर्थिक विश्लेशन से नहीं हो सकत तो ये बस्ट्री अर्थसास समस्ट्री अर्थसास पर आधारित होती है, जो बस्ट्री अर्थसास है, भुकाय पर आधारित है, समस्ट्री अर्थसास पर आधारित है, समाज में रहने वाले लोग होते हैं, अधिक से अधिक बस्तू की क्या करते हैं, मांग, बस्तू की मांग यह समझा जाता है कि फर्म मांग बढ़ाने के लिए उत्पादन बढ़ेगा, तो फर्मों में उत्पादन लागत में ब्रद्धी होगी, जब कब होगी जवपन मांग बढ़ेगी, तब फर्मों में उत्पादन की भी लागत क्या होगी, उनको बढ़ाने में ब्रद्धी होग और पुद्बस्तों की मांग कैसे जाती है कम जब बस्तों की मांग मड़ेगी पूर्थी ही उपाएगी तुद्बस्तों की मांग क्या हो जाएगी कम संपून आर्थ व्यवस्था की समस्या प्रवत्ती सही सही जानकारी तब ही प्राफ्त होती है जम तथ्यों और सिद्धान्तों का ज्ञान है लोग परिवार की धन्यों की व्यवखार को प्रभावित करती ही आर्थिक विश्था का कार्व विश्थी विश्था की आभाव में मतला कम हो जाता है क्योंकि व्यक्तिकत अध्यन के आधार पलगी हम संपून आर्थ वबस्ता करती है अध्यन करती है कि व्यक्ति आर्थिक विश्था में समस्टि आर्थिक विश्था की आवश्था है जिस प्रकार समस्या आर्थिक विश्था के लिए व्यक्ति आर्थिक विश्था की आवश्था है ठीक उसी प्रकार वेस्टी आर्थिक विश्लेशक के लिए समस्टी आर्थिक विश्लेशन की अत्ति आवश्यक इस्पस्ट किया जाता है इसी आधार पर मतब वेस्टी अर्षास समस्टी अर्षास में आर्थिक विश्लेशन को इस्पस्ट करने का आधार किया जा सकता है किसी भी फर्म को अपने उत्पादन की मात्रा निश्चित करने ते समय समाज की संपून मांग की प्रह सकती समाज की इस्तर आय के इस्तर जैसे छोटी-छोटी बात भी उत्नीम को ध्यान में लखना पड़ता है कोई भी फर्म मूल ने मजदूरी उत्पादन को सतंत रूप से क्या कर सकता है निर्धारित कर सकते हैं छोटा उत्पादन करते हैं कोई फर्म लगाते हैं उसके लिए अपन स्वेम मजदूरी उत्पादन कराने के लिए क्या है स्वातंत रूप से अपन उसको निर्धारित कर सकते हैं इसी प्रकार कोई भी फर्म कितना माल विक्राय कर सक इस बात पर निर्भर करेगा कि समाज के लोगों को कह सकती कितनी है ना कोई बस्थू को उत्पादन हुआ समाज की लोग उसको कितनी गूल इस तर चाहे कितना भी कम को ना समाज में बस्तू की विक्री अधिक होगी इसके विप्रीद बस्तू की कीमत अधिक होने पर बस्तू की विक्री भी अधिक होगी समानता एट व्यक्ति उत्पादन उत्पत्ति के साधनों मजदूरी पर निवधारण विवस्था करत किया जाना जाये है। अंके छहेत्र में आता है। इन दो ब्यव हार ऐसे नहीं है। गुत पादक अपने साथ मजदूरी का निवधारण केवल अपनी फर्म की सक्तियों क случае कर सकता है। अपनी फर्म की सकति के इंजार वैंग अन्य संबंदी तक्ष्टों का अध्यान करना भी हावश्च रहें। वेस्ट्री आर्थिक विस्लेशन की कारी की पूर्ती के लिए समस्ट्री आर्थिक विस्लेशन का सहारा लेना पड़ता है। उप्योग विवेशना से इस पर स्ट होता है कि वेस्ट्री और समस्ट्री आर्थिक विस्लेशन एक दूसरे के प्रतियोगी नहीं बलकि एक दूसरे के पूरत है। इन दौनों का आर्थिक विस्लेशन एक दूसरे पर आश्रित है। एक के आभाव में दूसरी का विस्लेशन अधूरा है इसकी विप अतरिक्त समस्ट्री अर्थिक विस्लेशन के चेत्रि में जो विकास हुआ कितने अंस में वेस्टी आर्थिक विस्लेशन के माध्यम से विभादल एक निस्टिस सीमा रेखा नहीं हीजी जा सकती पूरक हैं या एक दूसरे के पूरक हैं बच्चों समस्टी अर्सास और वेस्टी अर्सास एक दूसरे के पूरक हैं स्पस्ट कीजिए या आपका प्रेश्ण है आपको इसमें आपका एग्रहकार है आपको परना है कॉप्पी में लिखना है रस्टी अर्सास और समिस्टी अर्सास एक दूसरे के पूरा के इसपस्ट कीजिए और समिस्टी अर्सास के छेत्र परनन कीजिए